स्वाम वेकुम गाइज वोफुली यू और विल वी फाइन एंड हैपी मेरा आज का प्रेजेंटेशन टॉपिक है कार्केश इवालेशन एंड इंस्पेक्शन स्वार्टिंग के बाद जो एनिमल की बाड़ी होती है उसे हम कार्केश कहते हैं और स्वार्टिंग के बाद के सारे प्रोसिजर कार्केश इवालीशन में हम लोग देखते हैं फास्ट टाइम 1891 में निव यू यूर्क में मीट इंस्पेक्शन स्टार्ट हुई थी मीट इंस्पेक्शन में हम साइन एंड सैफ्टम्स देखते हैं कि जो हमारे पास कार्केश है उसके क्वालिटी की स्थाहां की हैं इसके पेशलाइज वीटेरियन करते हैं जिसमें वो डिफरेंट साइन एंड सैफ्टम्स देख रहे होते हैं कार्केश और आफर्स के जिसके बेस पर वो एवल्यूइट करते हैं कि यह हमारे पास जो एनिमल है इसके आफर्स बगारा एडिबल हैं खाने के काबल हैं या नह अगर डिफरेंट टाइपस के ऐनिमल एक ही दिगाबर स्प्राटर हो रहे हैं तो हम टैक्स जूज़ करते हैं थाकि उनकी बाद में एडिटिपेकेशन हो जाएं अगर मीट में बिक्टेरियल एफक्ट्रिया बिक्टेरियल एटैक हो गया है तो उसमें टिश्यू डिस्ट् इसके अलावा अगर हमारे splotted animal को tuberculosis या pneumonia है तो उसके भी different science जो हो रहे होते हैं बाडी के उपर सच लेगी लेसन सेटी से इनके अलावा अगर fungal का attack हुआ होगा animal के उपर तो कारकिस में lungs and heart या किसी और awful के उपर cyst होंगे इसके अलावा अगर animal के उपर parasites का attack हुआ है तो उसके lungs या abdominal cavity में lining होगी basically यह signs and symptoms हैं जो हमें evaluation में help करते हैं कि हमारा meat अच्छी quality का है consumable है या नहीं है जो आपको वीडियो में दिखाए गया है यह बहुत अच्छी quality का meat है इसमें कोई इस तरह के symptoms शो नहीं हो रहे जो कि disease की वज़ा से हूँ इस तरह आप एक veterinary ख्याल करता है एक एक point को माइंड में रखते हुए evaluate करता है कि यह meat की spread में जाएगा यह ता हमारा शार्ट सा टापिक होपस आपको समझा आगया होगा अगर कुछ समय नहीं आरा तो आप comments में पूछ सकते हैं वीडियो को like share करना बिल्कुल ना भूले मिलते हैं फिर अगली वीडियो में तक तक करता है